Hello Friends, Knowledge Support Channel पर आपका स्वागत है हमारा आज का चैप्टर है Multiple Go Downs यानि कि Stock Location और Inter Go Downs Transfer Go Downs Stock की Location को बताते हैं Go Downs ये बताते हैं कि कहां पर, किस जगह पर कितना Stock रखा गया है कौन से Go Downs में कितना Stock रखा गया है कई कंपनिया ऐसी होती है जो माल का उत्पादन करती है उस माल को रखने के लिए वो Go Downs का यूज़ करती है एक से ज़्यादा Go Downs का यूज़ करते हैं तो कौन से Go Downs में कितना माल रखा गया है इसके लिए हम आज की क्लास में जानेंगे और एक गोडाउन से दूसरे गोडाउन में किस प्रकार माल का ट्रांसफर किया जाता है ये भी आज हम देखेंगे गोडाउन क्रियेट करने के लिए सबसे पहले तो F11 फीचर में जाएंगे इसमें इन्वेंटरी फीचर्स में जाएंगे यहाँ पर Integrate Accounts and Inventory इस ओप्षन को यस किया जाएगा Maintain Multiple Godowns इसे यस किया जाएगा Allow Invoicing, Enter Purchase in Invoice Format इन दोनों ओप्षन को यस किया जाएगा इस प्रकार इन चारों ओप्षन को यस करने के बाद Control A से इसे एक्सेप्ट कर लेंगे इसके बाद हम Go Downs create करेंगे Inventory Information में जाएंगे यहाँ पर Go Downs open करेंगे इसके बाद create Shop के नाम से एक Go Downs create करेंगे Under इसका primary रहेगा इसके बाद है दादर यह दूसरा Go Downs है Paper Factory तीसरा Go Downs और चौथा Go Downs है शिवाजी पार इस प्रकार इस कंपनी के चार Go Downs है अब इस Go Downs में किस प्रकार कंपनी माल रखती है और किस प्रकार यहाँ से माल बेचती है और किस प्रकार एक Go Downs से दूसरे Go Downs में माल ट्रांसफर करती है में आईए देखते हैं एसके बटन का यूज करते हुए यहां से बाहर जाए अकाउंटिंग वाउचर्स ओपन करेंगे पर्चेस वाउचर में एंट्री करने के लिए F9 शॉटकट की प्रेस करेंगे ये जे पेपल लिमिटेड से कंपनी माल पर्चेस कर रही है पर्चेस अकाउंट पर्चेस लिजर में पर्चेस अकाउंट आएगा 100 GSM A4 साइज पेपर 100 GSM A4 साइज पेपर को कौन से गोडाउन में रखा जाए यहाँ पर हमने गोडाउन डाला है शॉप शॉप पाले नाम से जो गोडाउन बनाया है उस गोडाउन में इसे रखा जाएगा क्वांटिटी है 3000, 3000 बॉक्स पर्चेस किये हैं 600 रुपे प्रती बॉक्स, 18 लाख रुपे अमाउन इसके बाद दूसरा है 75 GSM, airport size paper इसे शॉप वाले गोडाउन में रखा गया है शॉप वाले गोडाउन में इसकी 1000 बॉक्स 500 रुपे पर बॉक्स, 5 लाख दूसरा गोडाउन है paper factory 2000 बॉक्स, 500 रुपे प्रती बॉक्स इस प्रकार 15 लाख रुपे का माल पर्चेस करने पर 75 GSM, airport size paper का जो माल खरीदा है उसे शॉप वाले गोडाउन में 1000 बॉक्स रखे गये है और पेपर फैक्टरी वाले गोडाउन में 2000 बॉक्स को रखा गया है enter press करके इस transaction को accept करेंगे इसके बाद एक गोडाउन से दूसरे गोडाउन में माल कैसे transfer करेंगे आईए देखते हैं इसके लिए हमें stop journal voucher में entry करनी होगी stop journal की shortcut की है alt plus f7 alt plus f7 press करेंगे source और destination source में यहाँ पर वो गोडाउन आएंगे जिस गोडाउन में माल रखा गया है और destination में उस गोडाउन का नाम आएगा जहाँ पर हम माल transfer कर रहेंगे नीम ओफ आइटम 100 gsm एपो साइज पेपर गोडाउन है इसका शॉप quantity है 100 box 600 रुपे प्रती बॉक्स साथ हजार रुपे अमाल इसकी बाद दूसरा है यह चत्तर gsm एपोर साइज पेपर गोडाउन है इसका शॉप यहाँ पर 100 gsm एपोर साइज पीपर गोडाउन है को शौक वाले गोडाउन से शिवाजी पार्क वाले गोडाउन में ट्रांसफर किया गया है इसे भी शिवाजी पार्क वाले गोडाउन में ट्रांसफर किया गया है इस प्रकार हम एक गोडावन से दूसरे गोडावन में माल ट्रान्सफर करनी का ट्रांसेक्शन करते हैं इस ट्रांसेक्शन कू एक्सेप्ट करनी के बाद हम इसकी एंट्री सेंस वाउचर में करते हैं sales voucher में transaction करने के लिए F8 shortcut की प्रेस करेंगे उस party का नाम यहाँ पर डाला जाएगा जिसे हम sale कर रहे हैं महावी stationery को हम माल sale कर रहे हैं enter प्रेस करके इसे accept करेंगे sales laser में sales account आएगा यहाँ पर item name शिवाजी पार्क वाले गुडाउन में जो हमने इसका माल रखा है वहाँ से इसे देचा जाएगा तीस बॉक्स देचे गए है 700 रुपे प्रती बॉक्स के हिसाब से दूसरा आइटम है 75 GSM यहाँ पर साइस पेपर इसे भी शिवाजी पार्क वाले गुडाउन से बेचा गया है जिस गोडाउन से हम माल बेचते हैं उस गोडाउन का नाम यहाँ पर आएगा 1TD है इसकी 10 600 रुपे प्रती बॉक्स इस प्रकार सेल्स वाउचर में हम ट्रांजेक्शन कर सकते हैं एंटर प्रेस करके इस ट्रांजेक्शन को एक्सेप्ट कर दिए अब इसके बाद हम इसकी गोडाउन वाइस समरी भी देख सकते हैं गोडाउन वाइस समरी देखने के लिए एसके बटन का यूज़ करते हुए यहां से बाहर जाए डिस्प्ले इसके बाद स्टेट्मेंट ऑफ इन्वेंट्री गोडाउन यहां पर प्राइमेर इस प्रकार इसे डीटेल में देखने के लिए Alt प्लस F1 शॉर्टकट की करीज करेंगे यहां पर गोडाउन वाइस समरी दिखा रहा है कौन से गोडाउन में कितना माल अभी रखा हुआ है इस गोडाउन के बारे में यहां पर दिखा रहा है अधर शॉर्टकट की प्रेस करेंगे यहां पर एक्स्पेंट ओल लेवल्स इन डीटेल पॉर्मेट इस ऑप्शन को यहां जाएगा इसके बाद पेपर पैक्ट्रे शिवार्जी पार्क और शॉप के नाम से इन तीनों गोडाउन में जितना भी माल रखा हुआ है इसकी समरी यहां पर दिखाई गई है इस परकार हम stock summary में जाकर go down summary में go down wide कहाँ पर कौन से go down में कितना माल रखा हुआ है इसकी detail देख सकते हैं इसके बाद किसी particular go down में कितना माल रखा हुआ है ये भी हम देख सकते हैं escape button का use करती है यहां से बाहर जाए primary की जगे यहां पर ऐसा go down उस go down को select करे जिस go down में रखी हुए माल के बारे में आपको जानना है जैसे शिवाजी पार्क में कितना माल रखा हुआ है इसके बारे में हमें देखना है तो शिवाजी पार्क select करके यहां पर enter press करे शिवाजी पार्क वाले go down में जितना माल बचा हुआ है या जितना रखा हुआ है इसकी डीटेल यहाँ पर आ जाएगी इस प्रकार हम पर्टिकुलर किसी एक गोडाउन में रखी हुए माल की डीटेल भी जाल सकते है आज की क्लास यही समाप्त होती है थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो यदि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हूँ तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आपको और नए टैली के वीडियो अपलोड कर सकें